अद्बुद जन्जातिय संस्कति को समेटे उर्वोत्तर भारत के राज त्रिपुरा के प्रणवानंद विद्या मंदित पश्चिम त्रिपुरा की चात्रा आदृता चक्रवर्ती हमसे ओनलाइन जुड़ रही है तथा परीक्षा के तनाव से मुक्ति है तू माननिय प्रधा मंत्री महोदाय मेरा नाम आद्रिता चक्रवर्ती है मैं प्रणवानंद विद्यामंदिर पश्चिम त्रिपुरा में कक्षा बार्वी की छात्रा हूं मेरा आपसे यही प्रश्टर है कि एपर खतम होने के आखरी कुछ मिनिटों में मैं भब्रा जाती हूं और मेरा साधनों से भरपूर दान का कटोरा के रूप में प्रसित राज्य चतीजगर्स्तित जवाहर नवोदे विद्याले करब कांकेर के छात्र शेख तैफुर रह्मान ऑनलाइन माद्यम से जुड़ रहे हैं थता परीक्षा के तनाव से मुक्ति के लिए मार्क दर्शन चाहते है टैफुर रह्मान क्रिपे अपना प्रश्न पूछिए मान्यवर मेरा आपसे यह प्रश्न है कि इन गलतियों से कैसे बचा जाएं क्रिप्या अपना मार्क दर्शन दे धन्यवाद शुक्रिया तैफुर उडिसा आदर्श विद्याले कटक से हमारे बीच इस सभागार में एक छात्रा राज लक्ष्मी आचार्या मौजूद है वे प्रधान मंत्री जी से प्रश्न पूछना चाहती है राज लक्ष्मी कृप्या अपना प्रेशन पूछिए थी किस तरह है राज लग्षमी? हाँ जय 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 गंदा मैंने में राज लग्षमी अचार्या मैं प्रमोरी सादर्स विद्याले जोकी दोला बंकी गटक साथ, my question is it is easy to say you it is easy to say you face exam with a cool mind but in exam hall the situation is so scary like don't move, look straight and so on then how can it be so cool? thank you sir दन्यवाद राज लक्षमी प्रधान मंत्री जी अद्रिता तैपुर और राज लक्षमी और इनके जैसे अनेक विद्यार्तियों द्वारा परीक्षा पे चर्चा के पिछले सभी संस्क्रनों में प्राह ये प्रश्न पूछा जाता रहा है और अब भी ये प्रश्न कुछ विद्यार्तियों के चिंता का कारण बना हुआ है कि वे परीक्षा के दौरान होने वाले तनाव का सामना कैसे करें कृपया इनका मार्क दर्शन कीजिए गुमफिर करके फिर तनावा गया अब ये तर्लाव से बुक्ती कैसे हो आप देखिए कैसी गलती होती है कुछ गलतियां ये रोज मरा कि हम थोड़ा अब्ज़र करें तो पता चलेगा कुछ गलतियां पैरेंट्स का अति उत्सा कर देता है कुछ गलतियां स्टूडेंट्स की अतिशे सिंसेरिटी कर देती है बस समय तो उससे बचा जाए जैसे मैंने देखा है कि कुछ माबाप को लगता है का अज एक्जाम है तो बेटे को नहीं पहन लाकर के दो तो तो प्रक्पने अच्छे पहना करके भेजो जो पहन रोज उप्योग करता है वही दीजी आप यह वहाँ पहन दिखाने थोड़ा जा रहा है और परिक्षा के समय किसी को फूरसर नहीं आपका बच्चा नया पहन कर गया पुराना पहन कर आए तो यह साहिकी उनको भाराना चाहिए कि दूसरा कुछ ऐसी चीज़े खिला करके बेज़ेंगे तुझे एक्जाम है यह खाके जाओ एक्जाम है यह खाके जाओ तो उसको और मुसीबत होती है जिसका वो कमपट नहीं है आवश्यक्ता से अजूब उस दिन खाना फिर मा कहा तुम्हारा तो एक्जाम सेंटर इतना धूर है तुम रात आते आते साथ बज जाएगा ऐसा करो कुछ खाके जाओ फिर कहें कि कुछ लेके जाओ उसको रिजिस्ट वो रिजिस्ट करने लगता है ने मैंने ले जाओगा वहीं से तनाव शुरू हो जाता है घर से निकलने से पहले हो जाता है तो मेरी सभी पैरेंट से आपेच्छा है और मेरा सुझाव है कि आप उसको अपनी मस्ती में जी दे दीजिए एक्जाम देने जा रहा है तो उससा उमंग के साथ चला जाए बस जो उसकी रोजमरा की आदत है वैसा ही रहे हो आप अच्छाना कि इस प्रकार से इवन रेल्वे स्टेशन पर भी जाते हैं तो कभी ट्रेन की एंट्री और आपकी एंट्री इसा होता है गया आप पांच बस मिट पहले जाते हैं प्रेटफरम पर खड़े रहते हैं को पांपका डिब्बा आएगा उसका अनुमान लगाते हैं फिर उस जेह पे जाते हैं फिर सोचते हैं कि पहले कौनसा लगे पर देर ले जाओंगा फिर कौन सा है यानि मन आपका तुरां तक में आपको ट्रेन आने से पहले ही सैट करने लग जाता है वैसे ही आपका जो एग्जामिनेशन हॉल है हो सकता है वो कोई सुभे से आपके लिए खोल के नहीं रखेंगे लेकिन दस-पंदरा मिनिट पहले तो अलाव करी देते हैं तो आराम से जैसे ही खुले अंदर पहुंच जाहिए और आराम से बैढ़िए मस्ती से जरा पुरानी कोई हसी मजाग की चीज़े हैं तो उसको जरा याद कर लीजिए और दोस्ती बगल मात एका चुटकुला सुना दीजिए हसी मजाग में पल 5-10 मिट मिटा दीजिए कुछ नहीं है जानपाने कम से कमें देब ब्रिथिं करिए बहुत घहरा सास लीजिए दीरे दीरे 8-10 मिनिट खुद के सिरिए जीए आप खुद में खो जाएगे एक्जाम से बाहर निकल जाएगे और फिर जब आपके हाफ में क्वेश्चन पेपर आएगा तो आप कमप्रट होगे पढ़ना क्या होता है वह आग नहीं वो देखाएग नहीं वो कैसा है पना नहीं टीचर कहां देखता है CCTV केमरा है अरे आपका का ताम है जी CCTV केमरा किसी भी कोने पर पढ़ते हैं क्या ले रहते हैं जी हम इनी चीजों में लटके रहते हैं और वहीं बिना कारण हमारी शक्ती समय बेश करता है हमने खुद में ही खोए रहना चाहिए और जैसा ही क्वेश्चन पेपर आजा है तो कभी कभी तो आपने नमर आया है लेकिन क्वेश्चन पेपर वो पीछे से बाटना सुरू करता है तो आपका दिमाग फट रहता है कि देखिए मेरे से तो पांट मिट पहले उसको मिलेगा कि मुझे पांट मिट बात पर बिलेगा ऐसा ही होता है ना अब ऐसी चीजों में अपना दिमाग आज मिला तो आप अपने अडर जीव आप परिसीती तो पलट डे सकते टीचर ने महां से कुझा आप खड़े ओकर दे किया सकते पहले मेरे से तो ऐसा तो नहीं कर सकते तो आपको पता है यह सा होना फिर ऐसे ही अपने अपने आपको अड़ेस्क अले रहे चाहिए एक बार अज़े आगल भगल कि सारी दुनिया और हम बचपन से पढ़ते तो आये हैं वह एह अर्जून को पक्षी के आखेऌ वाली कशा सुनते रहतें लेकिन जीवन में आता है तो नहीं पैड़ भी दिखता है कर दो पत्नियां भी दिखती है तब आपको ऊनुरा पक्षी के आख नहीं दीखती हैं। आप भी मन में एक अधाय सुनते हैं पड़ते हैं तो जीवन में लाने के मोगा होता है। तो पहली बात तो यह हैं कि इन सारी बाहिये चीजों से आप दूसरा परिक्षा में गबराहट का कभी कारण यह होता है। कभी लगता है समय कम पढ़ गया। कभी लगता है कि अच्छा होता मैं वो क्वेश्चन पहले कर लेता। तो इसका उपाई हैं पहले एक बार फूरा क्वेश्चन पेपर पढ़ लीजिए। मन से तयकिजिए कि किस आशर में कितना मिनित मोड़ा मेरा जाएगा। और उस्सी प्रकार से अपना समयु तयका है। अप खाना खाते हैं कि इसके लिए कोई गड़ी और कोई भेल थोड़ा बचता है कि चलो आप खाना बन को रहता नहीं है तो ये है दूसरा मैंने देखा है कि आज कल जो सबसे बड़ी समझ्या है जिसके प्राण ने समझ्या आप मुझे बताईएं आप एक्जाम देने जाते हैं, मतलब आप फिजिकली क्या करते हैं, आप फिजिकली पैन हाथ में पकड़ करके लिखते हैं, यही करते हैं, दिमाग अपना काम करता हैं, आप क्या करते हैं, लिखते हैं, आज के यूग में आइपड के काराण, कॉम्पूटर के काराण, मोबा जब भी एक्जाम में लिखना होता है इसका मतलब हुआ जह अगर एक्जाम के लिए तायर करना है तो मुझे अपने आपको लिखने के लिए भी त्यार करना है आज कल बहुत कम लोग हैं जिनको लिखने की आदफ और इसलिए डेली जीतना समय आप अपने पठन पाटन में लगाते हैं स्कूल के बाद उसका मिनीमम 50 परसेंट टाइम मिनीमम 50 परसेंट टाइम आप खुद अपनी नोटबुक के अंदर कुछ न कुछ लिखेंगे हो सके तो उस विशे पर लिखेंगे और तेन बार चार बार खुद का लिखा हुआ पढ़ेंगे और तो आपका जो इंप्रूमेंट होगा किसी की मदद बिना इतना बढ़िया हो जाएगा कि आपको बाद में लिखने की आदत हो जाएगी तो कितने पेज पे लिखना इतना लिखने में कितना समय जाता है यह आपकी मास्टरी हो जाएगी कभी-कभी बन से विशे आपको लग तो आपको लगते हैं यह गाना तो मुझे आता है क्योंकि आपने बहुत बार सुना है लेकिन एक बार गाना बन करके जरा कागच पर लिखो नो गाना आता है तो पता चलेगा नहीं या सुनते समझें मेरा कॉंफिडन्स था मुझे अच्छा लगता ता और आता था हक्कीकत म मुझे आता नहीं था मुझे वहाँ से प्राम्टिंग होती थी इसलिए मुझे वो लाइन याद आ जाती थी और उसमें भी पर्फेक्ट शब्दे के सबन में कि जो बात आएगी तो मैं पीशे रह जाओंगा मेरी आज की पीडी के साथियों से बहुत मेरा आग रहा है कि कृपा करके आपकी एक्जाम में एक बड़ी चैलेंज होती है लिखना कि इतना याद रहा सही रहा गलत रहा सही लिखते हैं गलत की तो वो तो बात का विश्य है आप अपना ध्यान प्रैक्टिस में इस पर कीजिए अगर ऐसी कुछ चीजों पर अगर आप ध्यान केंद्रित करेंगे मुझे पक्का विश्वास है कि एक्जाम हॉल में बैक्टें के बाद जो अनकमफोर्ड या प्रेशर फिल करते हैं वो आपको लगेगा ही नहीं क्यों अपने किताओं में तैरना ऐसे होता है और आप सोते हाइं मैं तो पढ़ाता है तो फिर आपको लगता है पहले हाथ पर दिमाग से खब कर लिया अंदर जाते ही पिर कि मुसिबत शुरू हो जाती है लेकिन जिसले के पानी में प्रेक्टीय सुरू कर दी उसको कितना ही यहरा पानी क्यों हो उसको होता है ili और इसलिए प्रैक्टिस बहुत आवशक है लिखने की प्रैक्टिस बहुत आवशक है अब लिखना जितना होगा शार्पनेस ज्यादा आएगी आपके विचारों में भी शार्पनेस आएगी और अपनी लिखी हुई चीट को तीन बार चार बार पढ़के खुद करेक दूसरा अगल बगल में वो बड़ी स्पीड से लिख रहा है मैं तो तीसे क्वेस्चन पर अड़ा हुआ हूँ वो तो सात्वे पर चला गया दिमाग इसमें मत खपाई है बाबा वो सात में पहुचे नव में पहुचे करे न करे वो पता नहीं वो सिनेमा की स्टोरी लिखत होगा तुम अपने पर फरोसा करो तुम अपने पर फरोसा करो अगल बगल में कौन क्या करता है चोड़ो जीतना ज्यादा अपने आप पर फोकस करोगे उतना ही ज्यादा आपका क्वेस्चेन पेपर फोकस होगा जितना ज्यादा क्वेस्चेन पेपर फोकस होगा इतना ही आपके आंसर के एक एक शब्द पर हो जाएगा और अल्टिमेटली आपको परणाम उचित मिल जाएगा धन्यवाद धन्यवाद प्रणाव प्रबंदन का ये सूत्र जीवन भर हमें प्रेरित करेगा